Hello everyone, you are welcome to Best Notes Tutorial. My name is Kaushik and today we will be talking about history. तो ये आपका history का डेमो है और आप लोगों को मैं बता दूँ कि आप लोगों को ये सिर्फ दो पेज अगर आप लोगों ने कर लिए, टू पेजेस हैं सिर्फ। ऑलराइट, यहाँ पे तुगलक है, सैयद वंश है, फिरोज़ तुगलक आप लोगों को नीचे दिख रहा होगा, विजयनगर साम्राज्य और नीचे आप लोगों का है कृष्ण देव राय, ओके नीचे। तो यहाँ तक आप लोगों को ये थ्री पेजेस करने हैं और मैं आप लोगों को करवाऊंगा पूरे कोर्स में। लेकिन थोड़ा सा आप लोगों को, क्योंकि ये history है, history में आप लोगों को दो चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्टोरी याद रखनी और दूसरा आपके जो ईयर्स हैं वो याद रखने। अब ईयर्स आप लोगों को अगर आप पर्टिकुलरली बहुत प्रेशर देंगे अपने माइंड को कि मुझे ये याद ही रखना है, तो आप उन्हें कभी याद नहीं रख पाएंगे, भूल जाता है इंसान। ऑलराइट, और ख़ासकर जो साइंस के स्टूडेंट होंगे। तो यहाँ पर हमें क्या करना है, इसे इंटरेस्टिंग history की तरह आप लोगों को याद रखना है। बहुत अच्छे से मैं आप लोगों को history की, history को आपको स्टोरी इसकी सुनाऊंगा जो मैंने अपने लिए प्रिपेयर की थी या जो मैंने ए आर ओ के लिए तैयारी के लिए करवाया था, ए आर ओ की प्रेपरेशन जो भी कर रहे थे, तो बहुत अच्छे से उनका सिलेक्शन हुआ है। तो बहुत मुझे लगता है कि ये बेस्ट मेथड है। अगर आप देखिए, आपको मैं पीछे लेके चलता हूँ, ये आपके पांडे हैं, इसमें आपके जितने क्वेश्चन बनते हैं आपके पांडे से। अगर आप चोल का देखेंगे, जो चोल आ, आ, शासन था उनका, उसमें अगर आप देखेंगे तो ये पूरा आपका जो ये डायग्राम है, अगर आपको ये डायग्राम एक साथ आप लोगों ने याद कर लिया या इसकी स्टोरी आप लोगों को मैंने सुना दी तो आपको बिल्कुल ये याद हो जाएगा। जैसे राष्ट्रकूट हो गए या एलोरा की जैसे गुफाओं की बात करें हम, तो ये एलोरा की जितनी गुफाएँ हैं उनसे जो क्वेश्चंस बनते हैं, क्योंकि उससे क्वेश्चन बनेंगे आपके महाराष्ट्र से रिलेटेड, तो चालुक्य हो गए, सोलंकी हो गया। अब यहाँ पे जैसे हमने देखा अजंता जो है, एलिफेंटा, तो इस तरह से मैं आप लोगों को पूरा बताऊंगा कि जो खजुराहो है वो किस तरह से उसकी स्टोरी रही है। पीछे चलते हैं तो हर्ष का जो शासन रहा है उसके बारे में हम पूरा इस डायग्राम से समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि जो डायग्राम है, डायग्राम हमें हेल्प करता है पिक्चराइजेशन से। जैसे मैंने आपको हर वीडियो में आप लोगों को बताता हूँ, कुछ चीज़ें हम ट्रिक से करेंगे, कुछ पिक्चराइजेशन से करनी बहुत ज़रूरी है और कुछ चीज़ें समझनी बहुत ज़रूरी है। तो चलिए मैं आप लोगों को यहाँ पर स्टोरी समझाता हूँ कि सबसे पहले कौन आया था, कहाँ से आया था। शॉर्टकट आपको पता ही है कि गुड़ खा तसले में, या इस तरह से आपको बहुत सारे शॉर्टकट हैं, उन लोगों, उन सारे शॉर्टकट को हम यूज करके जो एक सीरीज़ है उसे याद करने की कोशिश करेंगे। तो पहले गुलाम वंश आता है, तो लेकिन हम शुरुआत कहाँ से करेंगे? अगर हम जो मिडिएवल history है उसकी बात करें तो आपको सबसे पहले एक नाम याद होना चाहिए, वो है आपका कासिम। ओके, कासिम से हम शुरुआत करेंगे स्टोरी की। उसके बाद अगर हम आगे चलते हैं तो हमें मिलता है गौरी। गौरी के बाद कौन आया था? गौरी के बाद अगर आप आगे देखेंगे तो उसका जो उसका खरीदा हुआ जो दास था वो था कुतुबुद्दीन ऐबक। कुतुबुद्दीन ऐबक को लाख बख्श भी कहा जाता था क्योंकि उसे एक लाख रुपए में खरीदा गया था जो दास था। राइट, उसके आगे चलते हैं, जो आपको उसके बाद देखना है वो है आपका इल्तुतमिश। तो जो इल्तुतमिश था, इल्तुतमिश कुतुबुद्दीन ऐबक का ही क्या था, दास था, उसे वो छोड़कर यहाँ पर गए थे। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, जैसे टंका जो था उस टाइम चांदी था, जीतल जो था वो तांबा का सिक्का हुआ करता था, और जो इल्तुतमिश था उसने शुद्ध अरबी के सिक्के बनाए थे और इक्तेदारी प्रथा उसने शुरू किया था और उसने खलीफा से एक पत्र भी लिया था, इसलिए उसे सुल्तान आज़म भी कहा जाता है। ऑलराइट, तो उन्होंने सिक्कों पर टकसाल का नाम बनाना शुरू किया था और तुर्काम ए चहलबंदी भी उसने शुरू की थी। इन ये क्या चीज़ें हैं इनके बारे में हम डिटेल से बाद में बात करेंगे। अभी इस वीडियो का सिर्फ मोटिव ये है कि हम क्या पढ़ेंगे और किस तरह से पढ़ेंगे। आगे चलते हैं बलबन से। तो बलबन ने दीवान ए अर्ज शुरू किया था। दीवान ए अर्ज जो था वो एक सैन्य विभाग हुआ था, उसे जिले इलाही भी बोला जाता था। नौरोज उसने त्यौहार जो था आ, उसको शुरुआत की थी उसने, और उसने रक्त और लौह की नीति जो अपनाई थी बलबन ने की थी। तो मेन चीज़ क्या है कि पूरा जो आपका मीडिएबल history है वो आपको एक सामने अगर इस तरह से मिल जाता है तो आप सिर्फ आधे घंटे में एक बार अगर आपने पूरी स्टोरी को पूरे अच्छे तरीके से सुना है, समझा है कि किस तरह से ये चीज़ें आगे बढ़ी हैं, तो उसके बाद आपके लिए सिर्फ आधे घंटे का टाइम है और आधे घंटे में आप, मैं जब मुझे तैयारी करनी है या मैं करता हूँ तो मैं इस नोटबुक को खोलता हूँ और जो मीडिएबल है उसके सारे क्वेश्चन मैं सिर्फ मुझे आधा घंटा इसको सिर्फ रिवीजन में लगता है। तो जो मैंने आपको पिछले वीडियो में समझाया था कि हमें सिर्फ स्टडी नहीं करनी है, ये मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था, उसका रिटेंशन बहुत ज़रूरी है क्योंकि हमारे पास बहुत सारी चीज़ें हैं, Polity है, history है, geography है, हमें uttarakhand का भी geography और history दोनों चीज़ें देखनी है, तब जाके हमें सक्सेस मिलेगी। तो रिटेंशन के लिए हमारा जो रिवीजन है वो बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो मैं आप लोगों को जो कोर्स बनाया है और जो हम डिस्कशन करने वाले हैं सारी चीज़ें, उनमें हमारा रिवीजन पे बहुत फोकस रहेगा कि हम किसी भी चीज़ को छोड़ें ना, जिस चीज़ को एक बार याद कर दें वो चीज़ हमारे साथ चलती रहे। तो आगे देखते हैं, यहाँ पर आ जाता है आपका खिलजी, जो बलबन के बाद में। तो खिलजी ने बहुत सारे काम किए हैं, तो खिलजी से काफ़ी सारे क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि उनका जो सेनापति था जफ़र खां, ओके, तो वो मंगोल से युद्ध करते हुए मारा गया था। उसने बहुत सारी चीज़ें भी की थी, जैसे मूल्य नियंत्रण उसने पहली बार ये हुआ था, सार्वजनिक वितरण प्रणाली उसने बनाई थी, घोड़े दागने की जो प्रथा थी वो की थी। ऑलराइट, यहाँ पर उसने दीवान ए मुक्त खराज बनाया था जो लगान से रिलेटेड था। राणा रतन खान और पद्मावती से जो था चित्तौड़ की, उससे आप लोगों ने मूवी भी देखी होगी। मलिक काफूर उसने देवगिरी भेजा था। रामचंद्र देव जो वहाँ का किंग था, वो रामचंद्र देव से उसका युद्ध हुआ था। और बहुत सारी चीज़ें जैसे कि खलीफा से इजाज़त उसने नहीं ली थी। तो ध्यान दीजिए, जो इल्तुतमिश था वो पहला था जिसने खलीफा से पत्र प्राप्त करके शासन किया था, लेकिन जो खिलजी था वो खुद ही, वो उसने खुद को शरीयत से स्वतंत्र माना था। जो मुस्लिमों का होता है वो उन्होंने क्या किया था, उसने खलीफा से इजाज़त नहीं ली थी और ख़ुद को उसने शरीयत से स्वतंत्र माना था। और पहले फर्स्ट टाइम जो था उसने अपनी जो आर्मी थी उसको सैलरी देने का जो काम किया था। उसने एक कर भी लगाया था जो था आपका घरी कर या उसे गृह कर भी कहा जाता था। तो गृह कर ये, और उसने चराई पर भी करा, कर लगाया था जिसे दुधार दुधारू पशु कर भी कहते हैं। तो ये आपका पूरा आपका history का जो है डिस्कशन है, बहुत अच्छे से हम इसे करेंगे। अगर बाद में हम देखते हैं कि ये तुगलक है और फ़िरोज़ तुगलक है, तो अगर आप चाहे साइंस से रिलेटेड हैं, आपको बहुत अच्छे से इंटरेस्ट आपका जाग जाएगा जब आप इस तरह से स्टडी करेंगे। आपको history में भी जैसा आपने शुरुआत से देखा होगा कि बहुत सारे लोग history या geography को पसंद नहीं करते, लेकिन एक बार अगर आप इस तरह से शुरू करेंगे तो डेफिनेटली आप लोगों को ये याद होगा और आप लोगों को ज़रूर इस तरह से history का बहुत अच्छा नॉलेज भी हो जाएगा और डिस्कशन होगा। जैसा मैंने कहा कि uksssc जो है उसमें आपको अपॉर्चुनिटी बहुत अच्छी है, वो आप कर सकते हैं। विजयनगर साम्राज्य का अगर हम शॉर्ट में देखते हैं तो ऊपर आप देखिए हरिहर बुक्का है, मोहम्मद तुगलक ने इन्हें बंदी बनाया था, फिर कंपाली से, फिर इस्लाम उन्होंने ग्रहण किया था, फिर दक्षिण में विद्यारण्य, और फिर वो हिंदू बन गए थे फिर से। तो इस तरह से स्टोरी वाइज मैं आपको पूरी history आप लोगों की क्लियर करूंगा जिस तरह से मैंने पढ़ा है। और history में आप मुझे बहुत you know in depth feeling आती है कि हाँ history में बहुत मज़ा भी आता है पढ़ने में। उसका रीज़न यही है कि एक स्टोरी बेस्ड या ट्रिक्स और जो पिक्चराइजेशन मेथड है उसमें मैं बहुत अच्छे से उसे यूज़ करता हूँ और मैं चाहता हूँ कि आप लोग भी इसे यूज़ करें। तो with this we end this video, see you there.